अपने आसपास के वेस्ट को इस्तेमाल करके किस तरह से हम अपने ही घर में आसानी से mushroom उगा सकते हैं। चाहे आप छोटे स्केल में mushroom उगाना चाहते हैं या बड़े स्केल में, इस video को अंत तक देखिए, आप सीख जाएंगे बड़ी आसानी से हम mushroom कैसे उगाएं। ये जो आप देख रहे हैं यह है कॉर्न कॉब, भुट्टे का छिलका। इसका इस्तेमाल किया गया है mushrooms को उगाने के लिए। जस्ट इसी तरह से हम चाहे तो cereal grain, straw, sawdust या फिर जो हे वेस्ट होते हैं, सूखे हुए घास होते हैं या कॉर्न के जो स्टॉक्स होते हैं, cardboard, newspaper, normal paper, coconut husk, coco coir, coco peat और जो भी तरह के वेस्ट होते हैं। सिंपली अगर हम देखें तो एग्रीकल्चरल वेस्ट जैसे कि cotton waste, sugar cane bagasse या फिर बनाना लीफ या किसी भी प्रकार के ड्राई प्लांट्स और लीव्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारे आसपास के जितने भी जो वेस्ट मटेरियल है, जो अक्सर हम फेंक देते हैं या जला देते हैं, या हम सोचते हैं कि ये तो क्या है, कबाड़ है, पर वो सोना है, छुपा हुआ सोना। अगर हमें पैसा बनाने की मशीन नहीं मिल पा रही है तो कोई दिक्कत नहीं, आसपास के कबाड़ों में खोजिए, यही है हमारी पैसे बनाने की machine. Isn't it an amazing thing कि हम अपने आसपास के डिकम्पोज होने वाले चीज़ों का इस्तेमाल करें और एक इतना वैल्यूएबल, इतना स्वादिष्ट सा एक प्रोडक्ट बनाएं। और जी हाँ, उसके लिए ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर या ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए। आप इस video को अंत तक देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि बहुत ही कम लागत से और बहुत ही कम समय में आप अपने घर में mushroom उगा सकते हैं। और हाँ, कहाँ बेचना है, कैसे बेचना है, हम इस बारे में भी, भी आज इसमें विस्तार में बात करेंगे। ये जो mushroom वैरायटी आप देख रहे हैं ये है oyster mushroom. इस mushroom की खेती बहुत ही आसानी से किया जा सकता है और स्टार्टिंग में आप इसी से शुरुआत कीजिए तो बेटर है। और oyster mushroom की खासियत ये है कि ये किसी भी तरह के सबस्ट्रेट में बड़ी आसानी से उग जाता है और इसमें वैरायटीज़ भी बहुत सारे हैं, जैसे कि पिंक oyster mushroom जो कि लगभग 12-13 दिन में ही हम उगा सकते हैं। फिर है ब्लू oyster, प्लूरेटस ओस्टेटस जिनिस के हैं सारे के सारे। फिर ग्रे oyster है, फिर गोल्डन oyster है और साथ ही साथ एक बहुत ही स्वादिष्ट हाई लेवल का भी oyster mushroom है जो कि बहुत महंगा बिकता है, जिसको हम कहते हैं king oyster mushroom, Pleurotus eryngii. By the way, king oyster mushroom का cultivation का तरीका थोड़ा अलग है और इसके बारे में मैंने ऑलरेडी video बनाया हुआ है, तो आप कृपया डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं किंग oyster mushroom का कंप्लीट ट्यूटोरियल। जो mushrooms होते हैं ना ही सिर्फ खाने में स्वादिष्ट होते हैं, इनफैक्ट इनके बहुत प्रकार के डेलिशियस डिशेस बनते हैं, इनके पकवान बहुत प्रकार के होते हैं और ये इतने प्रकार के हैं ना कि हम इनको अलग-अलग तरीके मेनूज में यूज़ कर सकते हैं। साइंटिफिकली ये सिद्ध हो चुका है कि mushroom के रेगुलर कंजप्शन से हमारी अलग-अलग प्रकार के जो शरीर में समस्याएं होती है उनका जो है समाधान हो सकता है। इनमें बहुत ज़्यादा आयरन, प्रोटीन, विटामिन्स और इस तरह के मेडिसिनल कंपोनेंट्स होते हैं जिनसे कि तरह-तरह के बीमारी, इनफैक्ट कैंसर तक प्रिवेंट होता है।
सिंपल तरीके जिससे कि हम अपने ही घर में oyster mushroom आसानी से उगाएँ। सबसे पहले आपको एक सबस्ट्रेट सिलेक्ट करना है। सबस्ट्रेट का मतलब सिमिलरली अगर देखा जाए तो जिस तरह से हम अगर पेड़ को उगाने के लिए हमें मिट्टी की ज़रूरत रहती है तो सिमिलरली mushroom को उगाने के लिए हमें सबस्ट्रेट की ज़रूरत पड़ती है। सबस्ट्रेट जो होता है वो माइसीलियम का ना सिर्फ़ घर होता है, वो उसके लिए न्यूट्रिशन का सोर्स होता है, भोजन होता है। और एक्चुअली जो हम mushroom देखते हैं, वो सिर्फ़ एक्चुअली फ्रूटिंग बॉडीज होती है। जिस तरह की मैंगो ट्री में मैंगोज निकलते हैं, सिमिलरली माइसीलियम में से mushroom निकलते हैं, जिसका हम भोजन करते हैं। तो सबसे पहले आप अपना सबस्ट्रेट सिलेक्ट कर लीजिए, चाहे कोई भी प्रकार का वेस्ट सबस्ट्रेट हो, चाहे भूसा हो, या फिर कॉर्न कोब हो, या फिर आपका न्यूज़पेपर हो, आप किसी भी आर्टिकल को सिलेक्ट कर लीजिए। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि इसको श्रेड करना है, मतलब इसको आप छोटे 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 टुकड़ों में एकदम ब्रेक कर दीजिए। चाहे तो आप इसके लिए चॉपिंग मशीन का इस्तेमाल कीजिए या आप अपने ही घर पे आराम से उसको किसी तरह के इंस्ट्रूमेंट से धीरे धीरे उसको चॉपिंग कर लीजिए। मेन ये कारण इसलिए है क्योंकि हम शेडिंग करने से इसको अच्छे से साफ कर पाएंगे और आगे के स्टेप्स में वो आसानी से हम उसको अपने बैग्स में भर पाएंगे। देखिए, जो mushroom होता है वो एक फंगी है, ये एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो हमें क्या करना है कि इसको किसी भी तरह के कंप्यूटर से बचा के रखना है। तो इसलिए इसको बहुत ज़रूरत है कि हम इसको साफ सुथरा रहें। जो mushroom है एकदम साफ जगह पे होता है। तो अभी अभी हमें क्या करना है, जो हमने श्रेड किया हुआ है इसको क्लीन करना है। तो आप इसको अच्छे से पहले पानी में धो लीजिए। जब आपने पानी में धो लिया तो ज़्यादातर डर्ट पार्टिकल्स और जो मिट्टी है वो निकल गए। अब इसका जो नेक्स्ट स्टेप है, हमें पेस्चराइज करना है। पेस्चराइज का मतलब अब हमें इसमें जो भी अलग अलग प्रकार के कीटाणु, जीवाणु, बैक्टीरिया, फंगी, वायरस जो भी है इसमें हमें उसकी मात्रा को बहुत हद तक कम कर देना है, ताकि हमारे जो फंगी जब हम इसमें डालेंगे, जो अब माइसीलियम इसमें बाद में ऐड करेंगे, तो हमारा सिर्फ mushroom ही निकले और अदर जो पैथोजन है वो पहले से ही खत्म हो जाए। तो देखिए, पेस्चराइज करने का सबसे अच्छा आसान तरीका तो ये है कि हम इसको सिंपली बॉयल कर लें। अगर हम 100 डिग्री सेल्सियस में पानी को भी उबालते हैं तो हमें पता है कि वो साफ हो जाता है, उसमें कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं बचते हैं। तो सिंपली या तो हम इसको बॉइलिंग वाटर में डाल दें अपने सबस्ट्रेट को, या फिर हम उसको पानी में डाल के फिर फर्दर पानी को बॉयल करें और ढक के रखें। लगभग अगर अच्छे से एक घंटा भी अगर आप इसको बॉयल करेंगे तो सफिशिएंटली ये पेस्चराइज हो जाएगा। बाय the way, अगर आपको लार्ज कमर्शियल स्केल में करना है तो इसके और भी तरीके होते हैं। चाहे तो जैसे आप स्टीम का इस्तेमाल कर सकते हैं, ड्रम का इस्तेमाल कर सकते हैं, और आप चाहे तो पाइप लगा के अपना बड़ा सा कमर्शियल पेस्चराइजेशन सिस्टम या चैम्बर बना सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपके लिए एक लिंक दे दे रहा हूँ, जो मैंने ऑलरेडी ये video बनाया हुआ है, किस तरह से आप स्टीम पेस्चराइजेशन चैम्बर बनाएं और उसका इस्तेमाल करके घर में किस तरह से organic oyster mushroom उगाएं। बाय the way, substrate को पेस्चराइजेशन करने के केमिकल तरीके भी होते हैं, जिसमें हम लाइम ऐड करते हैं या फिर बहुत प्रकार के केमिकल्स ऐड करते हैं। बट पर्सनली मैं प्रेफर करता हूँ organic mushrooms खाना, और मैं चाहता हूँ कि हर कोई ऑर्गेनिक चीज़ें ही उगाए। एंड आजकल जो है एक्चुअली स्थिति ऐसी है कि केमिकल्स के कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। अगर आप केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं तो दो बातें होगी, एक तो आपका mushroom जो है ऑर्गेनिक नहीं रहेगा, सेकेंडली आपका जो कॉस्ट है वो भी बहुत एस्केलेट होगा, तो अब जो है फ़ायदा नहीं है केमिकल का इस्तेमाल करने का। सेकेंडली जब केमिकल आप इस्तेमाल करते हैं उनका स्किन के साथ आपका कॉन्टैक्ट एंड एक्सपोजर होता है या आपके ब्रीथिंग के साथ वो केमिकल्स आपके शरीर में जाते हैं, तो इवेंचुअली फ़ायदा नहीं है। और केमिकल को जब हम ड्रेन आउट करते हैं, अगर हम केमिकल्स इस्तेमाल करते हैं, उसके पानी को जब हम अपने पर्यावरण में डालते हैं, तो हम घूम फिर के क्या करते हैं, वापस से केमिकल्स को नेचर में डाल रहे हैं। तो व्हाट्स द मीनिंग, अगर हम लोग रिसाइकल करके अपने प्लेनेट को अच्छा ही ना कर पाए तो फिर हम क्या कर रहे हैं। तो that's what I don't prefer, but आपकी मर्जी है, आप अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं केमिकल्स तो कीजिए, लेकिन ज़रूरत नहीं है। अगर आप oyster mushrooms की cultivation कर रहे हैं तो केमिकल्स की बेसिकली ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। बहुत आसान है ये mushroom उगाना। तो वंस आपका पेस्चराइजेशन का स्टेज कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद का प्रोसेस होता है स्पॉनिंग। स्पॉनिंग करने से पहले एक बात का ध्यान रखिए कि जो आपने सबस्ट्रेट तैयार किया है इसमें मॉइस्चर लेवल जो है इसमें 60 टू 65% रहना चाहिए। तो आपने इसको पहले पानी में डुबोया, उसके बाद आप इसमें बॉयल करते हैं डायरेक्टली, तो पानी में तो मिल ही गया। अगर आप स्टीम कर रहे हैं तो आप उसको पहले पानी में डाल देते हैं, जो कि आप इस video को जब देख लेंगे कंप्लीटली किस तरह से स्टीम पेस्चराइजेशन किया जाता है, आपको पता चल जाएगा किस तरह से एडिक्वेट मॉइस्चर लेवल लाना है। तो बेसिकली जो आपका स्पॉनिंग है उससे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका जो सबस्ट्रेट है वो ठंडा हो चुका हो, वो गर्म ना हो, और साथ ही साथ उसमें जो है मॉइस्चर लेवल साठ से पैंसठ परसेंट है। सबसे एक आसान तरीका है किस तरह से मॉइस्चर लेवल चेक करें, सीधा अपने हाथ में लीजिए सबस्ट्रेट को और जोर से मुट्ठी में दबाइए। अगर आपकी उंगली के कोने से कोई भी प्रकार का पानी नहीं रिस के गिर रहा है, इसका मतलब है आपका जो सबस्ट्रेट है सही तरीके से सूख चुका है। बाय द वे आप कभी भी अपने सबस्ट्रेट को ज्यादा मत सुखाइए, ऐसा ना हो कि आपके हाथ गीले नहीं हो रहे, हल्का तो हाथ गीला होना चाहिए लेकिन पानी टपकना नहीं चाहिए। That's the perfect thing. इसके बाद को जो स्टेप होता है स्पॉनिंग। स्पॉनिंग में हमें कुछ नहीं, स्पॉन जो होता है वो बेसिकली माइसीलियम होता है, जिसका अगर हम इस्तेमाल करें प्लांट्स की भाषा में तो हम कह सकते हैं सीड है, काइंड ऑफ सीड है, बट एक्चुअल सीड नहीं है। तो स्पॉन्ज जो है इसमें वेजिटेटिव पार्ट रहता है, जो माइसीलियम जो भी जो भी प्रकार का mushroom उगाना चाहते हैं वो माइसीलियम इस स्पॉन में रहता है, जो कि ग्रेन से बन सकते हैं या फिर सॉडस्ट। स्पॉन भी बहुत प्रकार के होते हैं। बाय द वे अगर आप जानना चाहते हैं स्पॉन किस तरह से बनता है और इसके बारे में, तो भी इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ, उस video में आपको समझ में आ जाएगा। और जो स्पॉन है वो अगर हम oyster mushroom उगा रहे हैं लगभग five to ten percent of the dry weight is sufficient. Suppose that आप एक मीडियम साइज का बैग इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप उसमें आराम से 200 ग्राम तक का स्पॉन मिक्स कीजिए। अब इसके बाद उसको अच्छे से बैग को बंद कर दीजिए। जब आप अपने बैग का इस्तेमाल करते हैं या बकेट का इस्तेमाल करते हैं या किसी भी तरह के कंटेनर का इस्तेमाल करते हैं तो इस बात का ध्यान रखिए कि जब भी आप स्पॉनिंग करें इसके बाद उसमें ज़रूर छेद रखें, अपने वहाँ पे वेंटिलेशन के लिए जगह रखिए। अगर आपके बैग्स में वेंटिलेशन नहीं रहेगा तो सी ओ टू बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा बैग्स के अंदर, जिससे कि धीरे धीरे आपके माइसीलियम जो है उसमें प्रॉब्लम आने लगेंगे। तो इसलिए आपको क्या करना है, अगर आप वेंटिलेशन स्पेस बनाते हैं तो प्लीज़ उसमें कॉटन डाल दीजिए, नहीं तो बाहर से मक्खी मच्छर जो है आपके बैग्स में प्रवेश कर सकते हैं। अब इसके बाद का स्टेप होता है इंक्यूबेशन। इसमें आपने जो बैग बनाया है इसको आप अपने घर में या अपने फार्म में रख दीजिए। लगभग 10-15 दिन के अंदर आप देखेंगे कि आपका बैग जो है सफिशिएंटली कोलोनाइज हो गया है। अलग अलग वैरायटी के लिए अलग अलग टाइम लगता है। नॉर्मली अगर आप oyster mushroom उगा रहे हैं जिसका प्लूरेटस ओस्टेटस जो ब्लू oyster जाना जाता है, जिसमें बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग निकलती है, वो लगभग आपका ट्वेंटी डेज में उसका फुल माइसिलियम रन हो जाता है। अब देखिए mushroom जो है टेम्परेचर स्पेसिफिक है। टेम्परेचर और क्लाइमेट अच्छा मेंटेन रहेगा तो जल्दी माइसिलियम रन फैलेगा, और अगर थोड़ा ज़्यादा गर्मी रहेगा तो देर से फैलेगा। तो मैं आपके लिए एक चार्ट दे दे रहा हूँ, प्लीज़ आप इस चार्ट को एक एग्जाम्पल के लिए फॉलो कीजिए। तो जिस स्ट्रेन का जिस तरह का टेम्परेचर है और जितने दिन के लिए इंक्यूबेशन स्टेज मेंटेन करना है, मैंने आपके लिए दे दिया है, आप इसको फॉलो कीजिए। तो अगर आपने पिंक oyster mushroom सपोज किया है तो आप इसको 10 दिन तक ऑब्जर्व कीजिए, आपका बैग जैसे ही पूरी तरह से माइसिलियम फैल जाएगा। इसके बाद आपका फ्रूटिंग स्टेज आ जाता है। फ्रूटिंग स्टेज में कुछ नहीं, जो आपने होल्स बनाए हुए हैं उनको खोल देने हैं और फ्रूटिंग के लिए इसको सफिशियंट उस तरह का क्लाइमेट में डालना है। देखिए इंक्यूबेशन में ना तो आपको कोई पानी स्प्रे करना है ना कुछ करना है, सिंपल रख देना है जस्ट टू इंक्यूबेट। आपको जस्ट ये टेम्परेचर जो मैंने दिया हुआ है चार्ट के अकॉर्डिंगली ये आपको मेंटेन रखना है। और जब फ्रूटिंग स्टेज आता है तो इसके लिए भी जो टेम्परेचर है थोड़ा डिफरेंट है, तो आप तब ये मेंटेन कीजिए। बेसिकली oyster mushroom जो है 15 टू 25, 28 डिग्री तक का आराम से इसका रेंज रहता है। इसमें कोई भी फ्लक्चुएट हो आपका mushroom निकल जाएगा। बहुत हैसल फ्री mushroom है, आसानी से निकल जाते हैं। तो जो फ्रूटिंग स्टेज है इसमें आपको बेसिकली तीन चार चीज़ों का ध्यान रखना है। पहली बात तो ये है कि ये गलत बात है कि mushroom सिर्फ अंधेरे में उगते हैं, नहीं, mushroom स्पेशली oyster mushrooms को लाइट चाहिए, तो थोड़ा आप उसको इनडायरेक्ट लाइट दीजिए। डायरेक्ट सनलाइट का नहीं देना है बट लाइट देना है, नहीं है तो ब्लू लाइट लगाइए, ब्लू एलईडी बल्ब भी लगा सकते हैं। सेकेंडली ये भी इसको है कि इसको बंद कमरे में एकदम नहीं रखना है। फ्रूटिंग के लिए इसको एयर एक्सचेंज चाहिए, लाइक mushroom जो होते हैं ह्यूमन जैसे होते हैं, इनको ऑक्सीजन चाहिए होता है और ये CO2 release करते हैं। तो आप इसको एयर वेंटिलेशन दीजिए, अपने जो एग्जॉस्ट फैन है चालू कीजिए, नहीं तो खिड़की दरवाजे खोल के रखिए। इस तरह का एरिया मेंटेन कीजिए ताकि वहाँ पे जो है आपका जो एयर है वो एक्सचेंज होता रहे, तो अंदर सफिशिएंट अमाउंट में CO2 का लेवल जो है कम रहे, O2 का लेवल ज़्यादा रहे। ये फ्रूटिंग स्टेज की बात कर रहा हूँ मैं। और क्या चाहिए आपको, हाई ह्यूमिडिटी। इसके लिए आप डायरेक्टली हल्का पानी स्प्रे कर सकते हैं, या फिर अगर बहुत बड़ा फार्म है तो डायरेक्टली पानी जिस तरह से नोजल से स्प्रे करते हैं इस तरह से कर सकते हैं। आप स्प्रिंकलर्स इस्तेमाल कर सकते हैं या अल्ट्रासोनिक ह्यूमिडिफायर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आपकी मर्जी है आप क्या इस्तेमाल करेंगे। बेसिकली ह्यूमिडिटी जो है 80-90% का मेंटेन रखिए। फ्रेश एयर एक्सचेंज एंड जो लाइट, ये सब जब एक साथ रहेगा और आपका टेम्परेचर जो है कंट्रोल में रहेगा, आप देखिएगा 102 दिन के अंदर अंदर आपका इसमें आपका पिन हेड्स निकलने लगेंगे, जो कि छोटे छोटे आपके mushroom बेबीज हैं। ये mushroom आपके 2 से 3 दिन के अंदर एकदम फुल ग्रोन अप हो जाएंगे और एकदम हार्वेस्ट के लिए तैयार हो जाएंगे। बहुत ही फास्ट ग्रोइंग mushroom होते हैं ये, रातों रात डबल अपने साइज के हो जाते हैं। इसको हार्वेस्ट करने के लिए आपको सिंपली जेंटली इसको छूना है और इसको बेस से ट्विस्ट करना है।
जस्ट सिंपल ट्विस्टिंग से इसका जो है हार्वेस्ट हो जाता है। हार्वेस्टिंग के बाद आप ध्यान रखिए कि इसको आप फेंकिए नहीं, अभी दो से तीन बार और इसमें से फ्रूटिंग्स आएंगे। तो mushroom जो है इस तरह से निकलते रहते हैं जब तक कि उसके जो बैग्स हैं, जो उसके फ्रूटिंग बैग्स हैं, उसके अंदर जो है न्यूट्रिशन है। तो जब तक आपका दो से तीन बार इसके mushroom निकलेंगे तब तक देखिएगा आपका जो सबस्ट्रेट है वो इसका वजन भी बहुत कम हो जाएगा और उसमें फिर बचेगा नहीं कुछ। बट आप उसको ईजिली उसको वर्मी कंपोस्ट बना सकते हैं या अपने पेड़ पौधों के लिए चारे के हिसाब से उसको यूज़ कर सकते हैं मिट्टी के साथ, जो कि बहुत अच्छा उपजाऊ बना देता है, मैन्योर के हिसाब से काम करता है आपके प्लांट्स के लिए। एंड बाय द वे आप जो फ्रेश mushroom है उसको या तो डायरेक्टली फ्रेश सेल कर सकते हैं, खुद कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आपका ज़्यादा अच्छा और बहुत सारा अगर फ्रूटिंग हो रहा है तो आप उसको सिंपली ड्राई कर सकते हैं। mushroom ड्राई करना भी बहुत आसान है और इसके लिए आप सीधा सन का इस्तेमाल कर सकते हैं या खुद के लिए small DIY mushroom dryer बना सकते हैं। बाय द वे अगर आपको जानना है कैसे ड्रायर बनाएं खुद के घर में तो कमेंट में लिखिए, then we will make new video on that. और जो mushrooms है एक बार ड्राई हो जाए तो इसको आप इसको वैक्यूम टाइट जगह पे रखिए, ये काफ़ी महीनों तक एकदम ताज़ा रहता है, जिसका आप हमेशा वापस से पानी में सोक करके रिहाइड्रेट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। जो mushroom बिजनेस है ना ये बहुत प्रॉफिटेबल है। mushroom का जो कल्टीवेट करते हैं, जो इससे बिजनेस करते हैं, उनको बहुत अच्छा प्रॉफिट होता है। और कैसे प्रॉफिट को कैलकुलेट करना है इसके लिए आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे जो कि आप डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या फिर आप आई बटन में देख सकते हैं कि लगभग एक करोड़ तक का भी हम प्रॉफिट कैसे ले आए सिंपल ये oyster mushroom कल्टीवेट करके। ये video आप जरूर देखिए। बाय द वे mushroom जो है बहुत टाइप के होते हैं। ये तो मैंने बताया oyster mushroom जो कि सिंपली बेसिकली आप घर में कभी भी उगा सकते हैं। बट आपको जैसे पता है मार्केट में काफ़ी प्रकार के mushroom देखते हैं। button mushroom, button mushroom भी बहुत फेमस है, पॉपुलर है। हाँ, आप इसकी भी खेती कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। button mushroom बेसिकली विंटर में उगाया जाता है और इसके लिए थोड़ा सा क्लाइमेट और थोड़ा सा जो सबस्ट्रेट है डिफरेंट है। इसके लिए भी हमने video बनाया हुआ है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, आपको आइडिया लग जाएगा button mushroom कैसे उगाना है। और शिटाके mushrooms हैं, लायन mushrooms हैं, इनोकी mushrooms हैं। बेसिकली जो इनोकी mushroom है, लायंस है, बटन है, ये सब जो है विंटर में उगाया जाता है। साथ ही साथ जो किंग oyster mushroom है, गर्मियों में आप या फिर मॉडरेट टेम्परेचर में शिटाके उगाइए या फिर आप जो है गैनोडर्मा जो मेडिसिनल mushroom है ये उगाइए, मिल्की mushroom उगाइए। अरे मिल्की mushroom तो कमाल का है। अगर आपने oyster mushroom सीख लिया तो थोड़े बहुत और एक्स्ट्रा स्टेप्स है, उससे आप सीधा मिल्की mushroom अपना बना सकते हैं। मिल्की mushroom जो है 35-40 डिग्री तक भी उग जाएगा। पैडी स्ट्रॉ mushroom है जो 40 डिग्री तक में उग जाएगा। तो गर्मियों के भी mushroom है, ठंडियों के भी mushrooms हैं। अगर आपने mushroom cultivation सीख लिया तो आप पूरे साल तरह तरह के mushroom उगा सकते हैं। मिल्की mushroom कैसे बनाना है और ये लाइन्स में शिटाके, इन सब के बारे में मैंने video बनाया हुआ है, आप ज़रूर उसको चेकआउट कीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा। बाय द वे अगर आपको और जानना है, इसके लिए Training लेना है, आपको स्पॉन चाहिए, mushroom के सीड्स चाहिए, तो आप सिंपल bmmushroom.com में विजिट कर सकते हैं या किसी भी एक्स्ट्रा जानकारी के लिए हमारा जो फ़ोन नंबर दिया हुआ है इस पे आप फ़ोन कीजिए, हम आपको और डिटेल्स देंगे।
मार्केटिंग, mushroom की मार्केटिंग कैसे करें, इसको बेचे कैसे? सिंपल है, आप BM mushroom dot com में जाइए, वहाँ पे मेंबर्स कम्युनिटी है, मेंबर्स एक्सक्लूसिव फोरम है, वहाँ पे जाके आपको फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप मिलेंगे हमारे, जहाँ पे हम कंटिन्यूसली mushrooms के रिक्वायरमेंट्स एंड डिमांड के जो डिटेल्स हम देते रहते हैं। mushrooms के जो है बायबैक Training Course भी हम समय समय से लाते रहते हैं। मोर डिटेल्स के लिए आप इन वीडियोस को देख सकते हैं या फिर डायरेक्टली हमें फ़ोन कर सकते हैं। Mushroom की मार्केटिंग करना आसान है और इसके लिए एक बहुत बड़ा होलिस्टिक अप्रोच चाहिए। आपको कनेक्शंस बनाने पड़ेंगे, आपको समझना पड़ेगा कि एक्चुअली किसी भी प्रोडक्ट की मार्केटिंग कैसे की जाए। और इसके बारे में बहुत बड़ा video, बहुत अच्छा खासा एक डिटेल वेबिनार है, ये जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। और इस वेबिनार को अगर आप कंप्लीटली अच्छे से ख़त्म करेंगे तो आप by the end of that आपको पूरा समझ में आएगा कि mushroom कहाँ कहाँ बेचना है, किस प्राइस में बेचना है, किसको बेचना है। और जो है अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आप mushroom के बारे में और भी काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें जानना चाहते हैं, सीखते रहना चाहते हैं, तो कृपया करके इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो। धन्यवाद, हम फिर से बहुत जल्दी मिलेंगे।